आज हम करने जा रहे हैं हमारा जो चैप्टर है को-करिकुलर एक्टिविटीज़, आज हम वो कंप्लीट करने जा रहे हैं। तो जो ये वाला चैप्टर है ये हमारा एजुकेशन में चैप्टर नंबर टू है और ये भी अगर देखा जाए तो हमारे सिलेबस में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले हम देखेंगे को-करिकुलर एक्टिविटीज़ होती क्या हैं। तो अगर मैं आपको सिंपल में बताऊँ, अगर आपको समझ समझ आ, समझाना है, अगर आप चाहते हो कि मैं आपको सिंपल वर्ड्स में बताऊँ कि ये क्या है, तो आप ये सोच सकते हो जो हमारा जो को-करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं ये आप जो हम स्कूल में पढ़ते हैं क्लासरूम, एक तो हम क्लास जब स्कूल में जाते हैं हम क्लासरूम में हमारी स्टडीज़ वगैरह करते हैं, ठीक है, तो वो एक होता है, वो स्कूल का एक हिस्सा है। बाकी जो उसके बगैर जो हम एक्टिविटीज़ करते हैं ना, उसके साथ साथ जो क्लासरूम के बाहर वाली जो एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे कि आप डिबेट्स करते हो, आप गेम्स खेलते हो, आप एक्सकर्शन पे जाते हो, आपके स्कूल में कोई डांस कंपटीशन होता है, वो सारे जो होते हैं वो उन सबको हम मिला के, जो जैसे कि मॉर्निंग असेंबली भी इसमें आती है, उन सबको मिला के हम क्या बोलते हैं, को-करिकुलर एक्टिविटीज़, ठीक है। तो अब डेफिनेशन हम देखते हैं इसकी। Co-curricular activities are those activities that operates outside the direct instructional programs out of class but within the school. यानी आप बोल सकते हो ये वो वाले जो एक्टिविटीज़ हैं जो हमारा स्कूल जो कराता है, जहाँ हम पढ़ते हैं वहाँ पे जो कि हमारा स्कूल कंडक्ट कराता है, ये स्कूल के अंदर ही होती हैं ये एक्टिविटीज़, लेकिन जो क्लास के बाहर हो, ठीक है। क्लास में जब हम जाते हैं वहाँ पे हम पढ़ते हैं, है ना, तो क्लास के बाहर जो भी एक्टिविटीज़ होंगी उनको हम बोलेंगे co curricular activities. Co-curricular activities are very important for the physical, social, mental, cultural, emotional and moral development of the child. ये बहुत सिंपल है, यानी जो को-करिकुलर एक्टिविटीज़ है ये एक बच्चे के फिज़िकल यानी उसकी बॉडी, सोशल, वो कैसे लोगों से बातचीत करेगा वो इसमें सीखता है, सोशल डेवलपमेंट होता है, मेंटल यानी उसका जो माइंड है वो अच्छा अच्छे से काम करने लगता है, उसको अपने कल्चर के बारे में पता चलता है, उसका इमोशनल डेवलपमेंट हो जाता है। यानी जब आप देखोगे आप गेम्स खेलते हो उसमें आपकी हार भी होती है और जीत भी होती है, ऐसा नहीं है कभी आप हार गए तो फिर आप सब कुछ छोड़ के भाग जाओगे या अजीब तरीके से बिहेव करोगे, तो आपको खुद उस टाइम पे आप कंट्रोल करना सीखते हो। आपको ये सिखाया जाता है कि गेम्स में हार जीत होती रहती है, जो कि आप क्लास में नहीं सीख पाओगे, वो यहाँ पे आप को-करिकुलर एक्टिविटीज़ से आप सीख जाते हो। और यहाँ पे आपका मॉरल डेवलपमेंट भी हो जाता है ना। यहाँ पे आप जब टीम में काम करते हो आपको पता चलता है कि आप कैसे उनके साथ आपको बातचीत करनी है, या कभी आपको गुस्सा आता है आप गुस्से पर कंट्रोल कर पाते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको डिसिप्लिन आप सीखते हो गेम्स में। गेम्स क्या है, डिसिप्लिन की, अगर आपने कोई भी रूल तोड़ दिया तो आप वहाँ से आउट हो जाते हो, है ना। तो ये सारा आप कहाँ पे सीखते हो, किन की वजह से सीखते हो, को-करिकुलर एक्टिविटीज़ की वजह से, ठीक है। तो इसमें एग्जाम्पल में आप ले सकते हो, जैसे मॉर्निंग असेंबली होती है हमारे स्कूल में, वो भी एक को-करिकुलर एक्टिविटी है। जो ट्रिप्स वगैरह हमारे स्कूल वाले कंडक्ट करते हैं, या गेम्स और स्पोर्ट्स जो होते हैं हमारे स्कूल में ऑर्गेनाइज़ कराए जाते हैं, या स्काउटिंग जो होती है, या डिबेट्स वगैरह जो होते हैं, या एनसीसी और एनएसएस की एक्टिविटीज़ कुछ होती हैं, ये सारी भी क्या हैं आपकी CO-CURRICULAR ACTIVITIES। उसके बाद हम देखेंगे इम्पोर्टेंस क्या है CO-CURRICULAR ACTIVITIES की, ठीक है। तो सबसे पहले है फिज़िकल इम्पोर्टेंस। तो सबसे पहले फ़िज़िकल इम्पोर्टेंस यानी इसकी फ़िज़िकल क्या इम्पोर्टेंस है, क्या ज़रूरत है। फ़िज़िकल में आप समझो जो हमारी बॉडी के रिलेटेड, आप देखोगे जब हम अलग अलग गेम्स में पार्टिसिपेट करते हैं, अलग अलग एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं, उससे क्या हो जाता है, जो हमारी बॉडी है वो मूव करती है, उसमें मूवमेंट होते हैं। अलग अलग हम एक्सरसाइज करते हैं, अलग अलग हम गेम्स खेलते हैं, उसमें अलग अलग किस्म की एक्सरसाइजेज होती हैं, आप अपनी बॉडी को मूव करते हो, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, जो हमारी फ़िज़िकल फिटनेस है, जिस जो कि आप पढ़ोगे आगे जाके आ, जो फिज़िकल एजुकेशन है उसमें, तो जो फिज़िकल फिटनेस है वो मेंटेन होती है इनसे, ठीक है। जब आप अलग अलग गेम्स खेलोगे, आप कि आप हमेशा फिट रहते हो, जब तक आप कोई गेम खेलते रहते हो फिट रहते हो, है ना। और हमेशा आपका दिमाग अच्छे से काम कर पाता है, और जितने भी आपके ग्लैंडुलर सिस्टम जो भी होता है हमारा बॉडी का, वो अच्छे से काम कर पाता है, क्योंकि आप उसको मूव, उसमें क्योंकि उसका मूवमेंट होता है। अगर आप एक जगह पे ही बैठे रहोगे तो आप अच्छे से आपका आपकी जो फिटनेस है वो आप अच्छे से मेंटेन नहीं कर पाओगे, ठीक है। और इससे क्या हो जाता है, जो भी हमारी बॉडी, जो हमारे समझो आप, जो हमारे अंदर जो भी एनर्जीज़ भरी होती हैं, जो कि हम, जो हमें मतलब कुछ करना चाहते हैं बट हमें नहीं पता है कि हम वो एनर्जी कहाँ पे डालें, है ना। तो आपके अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है, आप चाहते हो कि मैं कुछ ऐसा करूँ जिसमें सारी जितने भी मेरी, मेरे अंदर जो एनर्जी है मैं बाहर निकाल दूँ। तो आपको क्या एक, अगर आप कोई गेम खेलते हो, आप जितने भी आपका चाहे गुस्सा हो आपको, चाहे कोई चीज़ आपको परेशान कर रही हो, अगर आप कोई एक्टिविटी करते हो उसमें क्या हो जाता है, आपका दिमाग उसी में खो जाता है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, जितने भी बुरे बुरे ख्यालात होते हैं, कुछ भी होता है, वो कम हो जाते हैं या ख़त्म भी हो जाते हैं जब आप किसी गेम में अपने आप को पूरा डाल देते हो। उसके बाद साइकोलॉजिकल इम्पोर्टेंस, यानी इस दूसरा इसका है कि साइकोलॉजी के रिलेटेड क्या इसकी इम्पोर्टेंस है। तो इसमें आप देखोगे कि जो जब हम अलग अलग एक्टिविटीज़ करते हैं, अलग अलग गेम्स खेलते हैं या डिबेट्स करते हैं, इससे क्या हो जाता है, हमारे जो इमोशंस हैं उनको, उनकी ट्रेनिंग होती है, ठीक है। जो भी हमारे सेंटिमेंट्स होते हैं उनको हम अच्छे वे में लगा सकते हैं। ये नहीं है कि अब हम कुछ भी आप सोच रहे हो तो आप उसके वो ही करने लग जाओगे, या आपको गुस्सा आ रहा है तो आप किसी पे भी गुस्सा निकाल दोगे, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। जब आप गेम्स अलग अलग खेलते हो फिर आप जितने भी आपकी पेंट अप एनर्जीज़ होती हैं, जो भी आपके अंदर होता है वो आप गेम्स में डालते हो, मतलब जितना भी जो भी अंदर आपकी एनर्जी होती है वो आप गेम्स में डालने की कोशिश करते हो, जिससे क्या हो जाता है आपका जो ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं आपके दिमाग में या कुछ भी आपको परेशान कर रहा होता है, वो ख़त्म हो जाता है। उसके, उससे, उसके बाद क्या होता है, जो भी अगर आपका कोई हिडन टैलेंट है, अगर आप स्टडीज़ में अच्छे नहीं हो या कोई और चीज़ में अच्छे नहीं हो, बट कोई ना कोई चीज़ होगी ना जिसमें आप अच्छे हो। अगर आप गेम्स वगैरह खेलते हो तो हो सकता है कि किसी गेम में आप बहुत अच्छे हो। इससे क्या हो जाएगा, जो टैलेंट है आपका, जो छुपा हुआ टैलेंट है, वो एक बाहर आ जाएगा, ठीक है, उस गेम में, तो आप वो उसमें डाल सकते हो अपना। उसके बाद सोशल इम्पोर्टेंस क्या है इसकी, तो सोशल इम्पोर्टेंस यानी सोसाइटी के रिलेटेड, यानी जब आप अलग अलग गेम्स खेलते हो, इसमें आपको ग्रुप्स में खेलना होता है, है ना, अलग अलग जो CO-CURRICULAR एक्टिविटीज़ होती हैं, डिबेट्स हो गया, फोल्क एक्टिविटीज़ हो गई, जो भी मॉर्निंग असेंबली हो गई, इसमें आप अलग अलग लोगों से, अलग अलग बच्चों से बात करते हो, आप सीखते हो कि मुझे कैसे आ, आ, लोगों से बात करनी है। आपको अपनी आ, आप जब आप ग्रुप्स में काम करते हो आपको पता चलता है कि मुझे रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कैसे शेयर करना है। आप नई नई जो कि फीलिंग्स होती हैं, जैसे कि कोऑपरेशन क्या होता है, बिलोंगिंगनेस क्या होती है, सिंसियरिटी क्या होती है, लॉयल्टी क्या होती है, स्पोर्ट्समैनशिप क्या होती है। जब आप अलग अलग एक्टिविटीज़ करते हो बहुत सारे लोगों के साथ मिलके एक ग्रुप में, तो आप ये सारी चीज़ें सीख जाते हो, यानी यहाँ पे आपका सोशल डेवलपमेंट भी हो जाता है। उसके बाद है आपका मॉरल इम्पोर्टेंस। जब क्या, जब आप CO-CURRICULAR, अलग अलग CO-CURRICULAR एक्टिविटीज़ देख से में पार्टिसिपेट करते हो, तो उससे क्या हो जाता है, आपके जो मॉरल और एथिकल क्वालिटीज़ होती हैं ना, वो डेवलप हो जाती हैं, ठीक है। या अगर आपके अंदर नहीं भी हैं, आपको नहीं पता है कि एथिक्स क्या होते हैं या मॉरल वैल्यूज़ क्या होते हैं, जब आप गेम्स में पार्टिसिपेट करते हो आपको वो सारी चीज़ें ना चाहते हुए भी फॉलो करनी पड़ती हैं। आपको ऑनेस्टी दिखानी होती है, आपको इंटीग्रिटी दिखानी होती है, आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस दिखाना होता है। तो ये चीज़ें अगर आप ना भी चाहो लेकिन आपको अगर गेम में जाना है तो आपको ये सारा करना पड़ता है। उससे क्या हो जाता है, आपका एक एथिकल और मॉरल जो क्वालिटीज़ है उनका डेवलपमेंट हो जाता है। जैसे कि जब हमारे स्कूल में मॉर्निंग असेंबली होती है, आप देखते हो बहुत सारे बच्चे होते हैं, वो सारे एक साथ मिलके सुबह सवेरे बैठ के एक साथ उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो ये सारा इसमें होता है, ठीक है। उसमें भी क्या हो जाता है, जब नए नए प्रोग्राम्स आपको बताते हैं, नए नए टॉपिक्स वहाँ पे बताए जाते हैं, तो उससे आपको समझ आता है कि मॉरल वैल्यूज़ क्या होते हैं या एथिकल क्वालिटीज़ या ये सारा क्या होता है, ये आप सीख जाते हो वहाँ पे। उसके बाद है लीडरशिप इम्पोर्टेंस। तो इसमें क्या होता है, जो जब आप अलग अलग CO-CURRICULAR एक्टिविटीज़ करते हो, उन सब में क्या चाहिए होता है, एक लीडरशिप के मतलब दिखाया जाता है कि आप लीडर कैसे बन बन सकते हो। आपको एक ट्रेनिंग दी जाती है, है ना, जितने भी फिर उसके बाद एक्टिविटीज़ की जाती है हमारे स्कूल में, उधर तो किसी ना किसी फिर लीडर की ज़रूरत पड़ती ही है। अगर आप जैसे कि कोई गेम खेलते हो उसमें तो किसी कैप्टन के कैप्टन की ज़रूरत पड़ेगी ही ना, तो हो सकता है कि वो जो टीचर्स आपके वो आपको चुन ले तो या किसी और बच्चे को चुने। जब आप ये तो पहले ही जब आप इन चीज़ों में पार्टिसिपेट कर लेते हो तो आपको पहले ही समझ आ जाता है कि आगे अगर आप जाओगे कभी कहीं पे आपको किसी को भी लीडर की ज़रूरत पड़ेगी तो आप हमेशा वहाँ पे तैयार होंगे, है ना। तो आपको किसी भी चीज़ से डरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप आके अपनी जो भी आपने इधर सीखी हैं, जो स्कूल में आपने ये एक्टिविटीज़ करके चीज़ें सीखी है, आप अपनी जॉब या जहाँ पे भी आप काम कर रहे हो वहाँ पे भी ये डाल सकते हो। तो उसके बाद है आपका डिसिप्लिनरी इम्पोर्टेंस, यानी डिसिप्लिन के रिलेटेड। यानी जब आप अलग अलग CO-CURRICULAR एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हो तो आपको क्या देख, आप क्या देखते हो, वहाँ पे अलग अलग रूल्स होते हैं जो कि आपको फॉलो करने ही हैं। अगर नहीं करोगे तो आपको गेम से बाहर निकाल दिया जाएगा, ठीक है। तो जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, जाता है एक सेल्फ डिसिप्लिन का कॉन्सेप्ट आपके अंदर आ जाता है, जिससे क्या होता है धीरे धीरे आप एक डिसिप्लिन लाइफ जीते हो। आप बोलते हो कि मेरी लाइफ में डिसिप्लिन होना ज़रूरी है, धीरे धीरे आप एक अच्छे इंसान बनने की कोशिश करते हो, ठीक है। और इसमें जब आप ये करते हो, CO-CURRICULAR एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हो, इससे क्या हो जाता है आपको एक खुद पे कैसे कंट्रोल करना है और सेल्फ कॉन्फिडेंस, खुद पे एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ मैं ये चीज़ कर सकता हूँ। तो ये सारा आप इससे इनसे सीखते हो। उसके बाद है ट्रेनिंग ऑफ इमोशंस। यहाँ पे अलग अलग जो आपके इमोशंस होते हैं, जैसे कि कभी एक्साइटमेंट हो गई, कभी आपको जेलसी बहुत टाइम पे हमें गेम्स में होती है, हमें किसी से जलन होती है, हम उसको पसंद नहीं करते हैं बट फिर भी हमें उसके साथ मिलके खेलना पड़ता है। तो या कभी आप दुख दुखी हो जाते हो बहुत ज़्यादा, मतलब गेम में हार जीत तो होती रहती है बट कभी आप कभी कभार आप हार जाते हो या किसी डिबेट में आपने पार्टिसिपेट किया तो आपकी टीम हार जाती है। उस टाइम पे क्या होता है, आप ये नहीं हो कि फिर आप रोने लग जाओगे, आपको वहाँ पे सिखाया जाता है कि नहीं हार जीत होगी, आज एक इंसान की जीत हुई है कल तुम्हारी जीत हो जाएगी, है ना। तो उससे क्या हो जाता है, आपके जो इमोशंस है उनकी ट्रेनिंग हो जाती है, यानी कल को आपकी लाइफ में कितनी भी कुछ ऐसी सिचुएशंस आ जाए आप उनको आराम से हैंडल कर पाते हो, ठीक है। तो अब धीरे धीरे आपकी इमोशंस जो होते हैं वो ट्रेन हो जाते हैं। उसके बाद है development of capacities and talents, यानी जब आप अलग अलग एक्टिविटीज़ करते हो यहाँ पे आपको आपके जो भी टैलेंट्स वगैरह हैं उनमें डेवलपमेंट होता है, ठीक है। धीरे धीरे जो भी आप कोई गेम खेलते हो या आप डिबेट्स कंडक्ट करते हो या आप मॉर्निंग असेंबली में स्पीचेस देते हो, तो उससे क्या हो जाता है, आपका एक जो टैलेंट है वो उसका डेवलपमेंट हो जाता है, टैलेंट जो है वो निखारा जाता है, है ना। तो वो सारी इसकी इम्पोर्टेंस है। उसके बाद है आपकी टाइप्स ऑफ CO-CURRICULAR एक्टिविटीज़। अब क्या क्या कौन कौन सी जो CO-CURRICULAR एक्टिविटीज़ है वो होती हैं। सबसे पहले हमारी हमारी लिटरेरी एक्टिविटीज़। तो लिटरेरी एक्टिविटीज़ में हमारी आती हैं जैसे कि डिबेट्स हो गए जो कि आपको पता है स्कूल में कराए जाते हैं, आपके आ, स्कूल की मैगज़ीन बीच में आपको बच्चों को बोला जाता है कि कोई टॉपिक लिख के लाओ, वो आप लिख के लेते हो, फिर आपकी मैगज़ीन पब्लिश की जाती है, वो भी एक एक्टिविटीज़ में आती है। और लाइब्रेरी वगैरह जो है वो इधर आता है, ठीक है। लिटरेरी एक्टिविटीज़ समझो आप जहाँ पे आपको बुक्स वगैरह पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है। डिबेट आपको करना है, उसके लिए तो आपको न्यूज़पेपर पढ़ना है, आपको बुक्स पढ़नी है, स्कूल मैगज़ीन के लिए कुछ लिखना है, उसके लिए आपको बुक पढ़नी है, लाइब्रेरी में जब आप जाते हो वहाँ पे आप बुक्स पढ़ते हो, है ना। तो लिटरेरी एक्टिविटीज़ समझो आप सारी जो ये वो वाली एक्टिविटीज़ है जहाँ पे आपको पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। उसके बाद है फिज़िकल एक्टिविटीज़। फिज़िकल एक्टिविटीज़ में आपके आते हैं गेम्स एंड स्पोर्ट्स, जो भी आप गेम्स वगैरह यानी बॉडी के साथ आप आ, मतलब करते हो, अपना इधर उधर चलना हो गया जिसमें वो सारा। एनसीसी होता है यानी नेशनल कैडेट कॉर्प्स, उसके बाद स्काउटिंग आता है इसमें। उसके फिर है हमारा सोशल एक्टिविटीज़, इसमें आता है आपका जहाँ पे हम ग्रुप्स में ये करते हैं, बहुत सारा ग्रुप होता है उसके साथ मिलके काम करते हैं। तो इसमें आता है हमारा मॉर्निंग असेंबली और एनएसएस, ठीक है, नेशनल सर्विस स्कीम। तो उसके बाद है हमारा एस्थेटिक एंड कल्चरल एक्टिविटीज़, तो इसमें आता है हमारा ड्रामा, एजु ड्रामेटिक्स जिसको हम बोलते हैं, वो सारे ड्रामा वगैरह हमें सिखाए जाते हैं कैसे आप कर सकते हो, और एजुकेशनल टूर्स वगैरह होती हैं इसमें, और फोल्क एक्टिविटीज़ होती हैं। अब है सबसे पहले हमारी लिटरेरी एक्टिविटी। तो सबसे पहले जो लिटरेरी एक्टिविटीज़ है ना, इसमें आता है हमारा डिबेट्स। तो डिबेट्स क्या होता है? It is a form of literary discussion rich in arguments in which one or more students present their views for and against a particular topic. तो ये क्या होता है, यहाँ पे एक फॉर्म ऑफ डिस्कशन होता है डिबेट। आपने देखा होगा आपके स्कूल में, अगर आप प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हो तो आपने देखा होगा आपके स्कूल में डिबेट्स वगैरह कंडक्ट कराए जाते हैं। आई थिंक गवर्नमेंट स्कूल्स में उतना नहीं होता है, बट जो बड़े बड़े गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वहाँ पे ये सारा कंडक्ट किया जाता है। आप जो छोटे छोटे जो हैं स्कूल्स वहाँ पे उतना नहीं इन चीज़ों पे फोकस किया जाता है, बट जो बड़े बड़े स्कूल्स हैं आप देखोगे वहाँ पे डिबेट्स वगैरह और ये CO-CURRICULAR ACTIVITIES में तो वहाँ पे माशाल्लाह बहुत ज़्यादा मतलब बच्चों को पार्टिसिपेट कराया जाता है। तो हाँ, अब मेरा पॉइंट ये है कि जो डिबेट्स हैं आप बोल सकते हो ये एक फॉर्म ऑफ लिटरेरी डिस्कशन है, यानी इसमें आप पढ़ के बोलते हो, यानी आप डेटा कलेक्ट करते हो, आप अलग अलग बुक्स पढ़ते हो, आप न्यूज़पेपर्स पढ़ते हो, उसके ऊपर फिर आप डिस्कशन करते हो, नए नए टॉपिक्स देखते हो, कोई भी टॉपिक हो सकता है उसके ऊपर आप आ, उसको पढ़ते हो और उसके बाद उसके ऊपर आप आ, एक किसी दूसरे ग्रुप के साथ डिस्कशन करते हो, ठीक है। ये इसमें आर्ग्यूमेंट्स होते हैं और आ, मतलब आप आ, जो दो टीम्स होती हैं, दो भी हो सकती हैं, दो से ज़्यादा टीम्स भी हो सकती हैं। और इसमें क्या होता है, इसमें अलग अलग जो ग्रुप के ग्रुप्स के स्टूडेंट्स होते हैं वो अपने जो भी वो किसी चीज़ के बाद जिस टॉपिक के ऊपर वो डिस्कशन कर रहे हैं उसके बारे में अलग अपने अपने जो वो सोच आ, सोचते हैं, जो उनकी सोच है वो बताते हैं, ठीक है। और या तो किसी टॉपिक के लिए बता सकते हैं या उसके ख़िलाफ़ बता सकते हैं इसमें, ठीक है।
उसके बाद है इम्पोर्टेंस ऑफ डिबेट्स। तो डिबेट्स की क्या इम्पोर्टेंस है? सबसे पहले लिंग्विस्टिक इम्पोर्टेंस है इसकी। तो लिंग्विस्टिक इम्पोर्टेंस में क्या होती है, जो कि उसकी जो वो मुँह से बोलता है, लैंग्वेज जो होती है, वर्बल उसकी जो होती है। तो सबसे पहले क्या होता है, जो उसकी लिंग्विस्टिक एबिलिटी है, बोलने की जो एबिलिटी है वो अच्छी हो जाती है लोगों के सामने। और उसके बाद जब एक बच्चा डिबेट्स वगैरह में पार्टिसिपेट करता है, उसको क्या पता चलता है, उसको समझ आता है कि सब्जेक्ट मैटर कैसे उसको वो कलेक्ट कर सकता है, कहाँ कहाँ से उसको चीज़ें पढ़नी हैं। उसकी जब वो अलग अलग जगहों से चीज़ें बुक्स पढ़ता है या नौ जो भी चीज़ें पढ़ता है, वो क्या कर, उससे क्या होता है, उसकी नॉलेज जो होती है वो नॉलेज ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गेन करता है और उसकी जो नॉलेज है वो बढ़ती जाती है। उसके बाद उसको समझ आता है मुझे अपने आइडियाज़ को कैसे ऑर्गेनाइज़ करना है और ऑर्गेनाइज़ करके कैसे वो अच्छे से उनको बोल पाएगा, ठीक है। तो जब वो बोलना सीखता है अलग अलग आइडियाज़ को, जब जहाँ जहाँ से वो पढ़ता है, उससे क्या हो जाता है, जो उसकी वोकेबलरी है वो बढ़ जाती है। यानी जितना वो पढ़ेगा, जितना वो रीड करेगा या जितना वो डिबेट्स वगैरह में पार्टिसिपेट करेगा, उसकी जो वोकेबलरी है वो उतनी ज़्यादा बढ़ती जाएगी। उसके बाद है इंटेलेक्चुअल इम्पोर्टेंस। तो इसमें क्या होता है, जब एक बच्चा डिबेट्स में पार्टिसिपेट करता है, उससे क्या हो जाता है, जो उसकी जो थिंकिंग है वो क्लियर रहती है, वो सही रहती है, वो गलत मतलब चीज़ें नहीं सोचता, उसको समझ आ जाता है कि गलत और सही क्या है। वो लॉजिक लगा के आइडियाज़ सोचता है, वो किसी भी चीज़ पे ऐसे ही विश्वास नहीं कर लेता है। उसके बाद उसकी जो थिंकिंग है वो अपनी मतलब वो किसी और के इस पे नहीं, मतलब जो भी उसने पढ़ा और वही वो बोलने लगेगा, नहीं। जब वो ज़्यादा से ज़्यादा डिबेट्स में पार्टिसिपेट करेगा, उसको समझ आएगा कि मैं कैसे अपनी ओरिजिनल थिंकिंग को कैसे लोगों के सामने एक्सप्रेस कर सकता हूँ, वो सारे वो सीखता है, ठीक है। उसके बाद उसको एक जो बच्चा है जब वो डिबेट्स में पार्टिसिपेट करता है, उससे क्या हो जाता है, जो उसका सेल्फ एक्सप्रेशन है, कैसे वो अपने आप को एक्सप्रेस करेगा लोगों के सामने, वो उसमें डेवलपमेंट हो जाती है। और जब वो लोगों के सामने अपने आप को एक्सप्रेस करने करने लगता है, उससे क्या हो जाता है, उसका जो लोगों के सामने खड़े होने का या जो भी जब वो असेंबली पे खड़ा होगा, जो उसका डर होता है वो कम हो जाएगा। आपने देखा होगा कभी आपको अचानक से कोई बोलता है कि कहीं पे उठ के कोई स्पीच दो, आपको कितनी मतलब घबराहट हो जाती है, कितनी शिवरिंग होती है। तो अगर आप जितना ज़्यादा आप डिबेट्स में पार्टिसिपेट करेंगे, उतना ज़्यादा जो आपका ये स्टेज का डर जो है वो कम हो जाएगा। उसके बाद है इमोशनल इम्पोर्टेंस। जब एक बच्चा डिबेट्स वगैरह में पार्टिसिपेट करता है, उससे क्या हो जाता है, उसके जो उसको अपने इमोशंस को कैसे स्टेबल रखना है वो सीख पाता है, कैसे अपने इमोशंस इमोशंस को लोगों के सामने कंट्रोल करे करना है वो सारा एक बच्चा सीख जाता है। उसके बाद वोकेशनल इम्पोर्टेंस। जब एक बच्चा डिबेट्स वगैरह में पार्टिसिपेट करता है, उससे क्या हो जाता है, वो डिस्कशंस में उसको ट्रेनिंग मिल जाती है, यानी वो ट्रेन हो जाता है। और जब ये अलग अलग एक्टिविटीज़ वो करता है, वो आगे जाके इन्हीं में अपनी जो वोकेशन है वो पा सकता है। एग्जाम्पल में आप रख सकते हो टीचिंग, यानी टीचिंग में आगे जाके वो बहुत अच्छा हो सकता है, वो अपना वोकेशन बना सकता है टीचिंग को।
दूसरे नंबर पे जो लिटरेरी एक्टिविटीज़ में आता है वो है हमारी स्कूल मैगज़ीन। आपने देखा होगा आपके स्कूल के जो टीचर्स हैं या प्रिंसिपल भी हो सकता है, वो आपको बोलते हैं कि मैगज़ीन के लिए हमें अपने स्कूल की मैगज़ीन पब्लिश करनी है तो उसके लिए आप अपने जो भी आप आ, कुछ अगर किसी चीज़ के बारे में लिखना चाहते हो तो वो जो भी आपको टॉपिक अच्छा लगता है तो उसको किसी टॉपिक को चूज़ करके उस पर कोई ये लिख के लाओ, आर्टिकल लिख के लाओ, तो उसको हम बोलते हैं स्कूल मैगज़ीन। तो School magazine provides opportunities to the people pupils to express their views and ideas. तो जो स्कूल मैगज़ीन होती है ये एक जो बच्चा होता है, प्यूपल का मतलब है यहाँ पे एक बच्चा, तो जो बच्चा होता है या स्कूल के जो बच्चे होते हैं उनको क्या एक अपॉर्चुनिटी देता है ताकि वो अपने जो भी वो चीज़ सोचते हैं या उनके दिमाग में जो भी आइडियाज़ वगैरह हैं वो उनको एक्सप्रेस कर पाएँ। They work hard to prepare articles for the magazine. तो उस जब उनको जब कोई टीचर उनको बोलता है कि आप आ, किसी चीज़ के बारे में लिख के लाओ तो उसके ऊपर वो बहुत मेहनत करते हैं, वो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं, जिससे क्या हो जाता फिर वो आर्टिकल्स प्रिपेयर करते हैं मैगज़ीन के लिए। This develops their power of expression, it improves the language of the students. तो जिससे क्या हो जाता है जब वो इस पर बहुत ज़्यादा काम करके कोई आर्टिकल लिखते हैं उससे क्या हो जाता है उनका जो पावर ऑफ एक्सप्रेशन है, कैसे अपने आप को एक्सप्रेस करना है वो सारा सीखते हैं और इसके साथ साथ उनकी जो लैंग्वेज है, वोकेबलरी है वो सीखते हैं और जो उनकी लैंग्वेज है वो बेटर हो जाती है। उसके बाद इम्पोर्टेंस ऑफ स्कूल मैगज़ीन। तो स्कूल मैगज़ीन की क्या इंपॉर्टेंस है? सबसे पहले proper use of leisure time. तो सबसे पहले जो एक बच्चे का फ्री टाइम होगा वो अगर वो फ्री उस फ्री टाइम में अगर नए नए चीज़ें पढ़ेगा, नए नए आर्टिकल्स पढ़ेगा और उसके ऊपर फिर लिखेगा तो उससे क्या हो जाएगा, जो उसका फ्री का टाइम है वो अच्छी चीज़ में यूटिलाइज़ हो जाएगा। प्रोवाइड्स एंटरटेनमेंट। तो उसके बाद जब एक बच्चा स्कूल की मैगज़ीन पढ़ता है, आप देखोगे, आप भी कभी स्कूल की मैगज़ीन अगर पढ़ते हो तो आपको बहुत अच्छा लगता है उसको पढ़ना। जब नए नए बच्चों ने जो टॉपिक्स लिखे होते हैं, टीचर्स ने नए नए टॉपिक्स लिखे होते हैं, जब आप वो पढ़ते हो उससे आपको एक अच्छा मतलब आपको बहुत अच्छा लगता है वो पढ़ के। उसके बाद जब आप स्कूल मैगज़ीन्स पढ़ते हो आप देखोगे वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स होते हैं, आपके कल्चर के ऊपर टॉपिक्स लिखे जाते हैं और डेली इश्यूज़ जो होते हैं हमारे उनके ऊपर टॉपिक्स लिखे जाते हैं, हिस्ट्री के ऊपर टॉपिक्स लिखे जाते हैं। तो उससे क्या हो जाता है, आपको एक अपना जो आपका कल्चर और हेरिटेज है उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है, जो आपको नहीं पता है अपने कल्चर के बारे में वो सारी चीज़ें आप सीख सकते हो by reading a school magazine. उसके बाद है it provides knowledge of outside world. तो जब आप कोई स्कूल मैगज़ीन पढ़ते हो उसमें कोई अगर टॉपिक होगा जो कि किसी बाहर की कंट्री, समझो आप यूएसए के बारे में लिखा हो सकता है, रशिया के बारे में लिखा हो सकता है, तो आपको या हमारा जो स्टेट है उसके बाहर वाले जो स्टेट्स हैं उनके बारे में लिखा होता है। तो आपको उससे क्या होता है, जब आप स्कूल मैगज़ीन पढ़ते हो उससे आपको जो आउटसाइड आउटसाइड द वर्ल्ड जो हमारी जो ये है जो भी नॉलेज है वो हमें मिलती है।
उसके बाद develops moral and spiritual values. तो उसके बाद इससे जब हम स्कूल मैगज़ीन्स वगैरह पढ़ते हैं, उसमें जो टॉपिक्स वगैरह लिखे होते हैं या हम भी कोई टॉपिक अगर लिख लिखना चाहते हैं तो हम उसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च करते हैं। उससे क्या होता है, हमारी जो मॉरल और स्पिरिचुअल जो वैल्यूज़ हैं उनकी डेवलपमेंट हो जाती है। और जब हम स्कूल मैगज़ीन्स वगैरह पढ़ते हैं, उससे क्या होता है, हमारी जो नेशनल और इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग है वो भी बढ़ जाती है। यानी जो हमारे जैसे कि इंडिया है, उसके कितने स्टेट्स हैं, कौन सा स्टेट कहाँ पे है, क्या है, वो हमें समझ आता है। अगर उसके बारे में कोई टॉपिक लिखा होगा या हम लिखना चाहते हैं और फिर हम रिसर्च करते हैं उसके बारे में तो हमें पता चलता है। और इंटरनेशनल यानी वर्ल्ड में क्या कौन कौन सी कंट्री है, वो कहाँ पे है, वो क्या करती है, वहाँ पे कैसे क्या होता है, क्या राइट्स वगैरह दी जा, दिए जाते हैं सिटीजन्स को, वो सारा जब हम पढ़ते हैं तो हमें एक अंडरस्टैंडिंग जो हमारी है वो बढ़ जाती है। जो भी चाहे वो नेशनल लेवल पे हो या इंटरनेशनल लेवल पे जो हो, वो उसकी हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है वो बढ़ जाती है। उसके बाद नंबर थ्री पे है हमारी लाइब्रेरी। तो हम बोल सकते हैं library is defined as any collection of books organised for use. तो आप अगर आपको लाइब्रेरी की कोई भी आपके सामने बात करता है तो आपके दिमाग में क्या इमेज बनती है, यानी कोई कमरा होगा और वहाँ पे बहुत सारी, वहाँ पे शेल्फ्स होगी, शेल्फ्स होंगी और वहाँ पे बहुत सारी बुक्स रखी गई होंगी, है ना। यानी लाइब्रेरी आप बोल सकते हो जहाँ पे कोई जगह हो जहाँ पे बहुत सारी बुक्स रखी गई हों ऑर्गेनाइज करके। लाइब्रेरीज कलेक्शन में include books, newspapers, films, maps, documents, novels, periodicals and formats. तो ज़रूरी नहीं है जो हमारी लाइब्रेरी हो वहाँ पे सिर्फ बुक्स हों, बल्कि वहाँ पे बुक्स भी होती हैं, न्यूज़पेपर्स होते हैं, फिल्म फिल्म्स वगैरह होती हैं, उनकी सीडीज़ होती हैं, मैप्स होते हैं, डॉक्यूमेंट्स होते हैं, नॉवेल्स होते हैं और बाकी फॉर्मेट्स वगैरह वो सारा भी होता है। The library is generally located in the campus and school and college, campus of school and college. तो आप बोल सकते हो जो एक लाइब्रेरी होती है वो या स्कूल के अंदर होती है या स्कूल हम हमेशा वो स्कूल के अंदर होती है या कॉलेज के अंदर होती है, ठीक है। उसके बाद है the main function is to provide resources and research support for students students and teachers. तो उसके बाद जो लाइब्रेरी का मेन मकसद जो है वो है कि ताकि बच्चों को अगर किसी भी चीज़ पे वो रिसर्च कर रहे हैं उनको उसके लिए रिसोर्सेज मिले, उनको अलग अलग जगहों पे जाने की ज़रूरत ना पड़े, बल्कि वो लाइब्रेरी में आएँ और वहाँ पे जितनी भी बुक्स वगैरह हैं वो वहाँ पे ढूंढे, उनको जो भी चीज़ की चीज़ के बारे में रिसर्च करनी है, जो भी बुक चाहिए वो वहाँ पे उनको ईज़िली मिल पाए, चाहे वो स्टूडेंट्स हो या टीचर्स हो, दोनों को आराम से वो बुक मिल जाए जो भी उनको चाहिए रिसर्च की, जिसके ऊपर उनको रिसर्च करनी है। उसके बाद है इंपॉर्टेंस ऑफ लाइब्रेरी। लाइब्रेरी की क्या इंपॉर्टेंस है? सबसे पहले it supplements class work.
तो कभी कभार आपको जैसे कि आप देखते हो स्कूल में कोई टॉपिक पढ़ाते हैं तो आपकी जो बुक होती है उसमें उस टॉपिक के बारे में ज़्यादा नहीं लिखा होता है है ना? तो आपको उसमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है। तो उसके लिए अगर आपको उस टॉपिक के बारे में ज़्यादा पता करना है तो आप क्या कर सकते हो, आप लाइब्रेरी में जा सकते हो, उसके बारे में कुछ वहाँ से रिसोर्स उठा सकते हो, बुक्स उठा सकते हो, वो पढ़ सकते हो। तो उससे क्या हो जाएगा, जो आपकी वो अंडरस्टैंडिंग है वो बढ़ जाएगी, यानी जो क्लास का वर्क है वो भी सही से आप कर पाओगे। उसके बाद है promotes habit of self study. तो जब आप लाइब्रेरी में जाते हो वहाँ पे आप क्या करते हो, वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स पढ़ते हो, है ना? तो उससे क्या हो जाता है, एक सेल्फ स्टडी की जो हैबिट है, आदत है, वो आपके अंदर आ जाती है। उसके बाद मॉरल ट्रेनिंग, यानी जितने आप बुक्स पढ़ते हो, बोलते हैं ना कि जो बुक्स हैं वो आपकी सबसे एक इंसान की बेस्ट फ्रेंड होती हैं, जो जब भी एक इंसान को किसी भी आ, इसकी ज़रूरत हो, सजेशन की ज़रूरत हो, वो बुक्स पढ़ सकता है, तो वो आपको हम कभी नाराज़ नहीं करेंगी या कभी आपको <laughs> नाराज़ नहीं करेंगी। तो वैसा ही है, है ना? तो आप बुक्स पे ट्रस्ट कर सकते हो, वो नहीं जो जिनके ऊपर रॉन्ग इन्फॉर्मेशन होगी या गलत चीज़ें लिखी होगी वो वाली बुक्स नहीं, बल्कि जो अच्छी अच्छी बुक्स होंगी जो आपको आगे जाके या अभी भी आपको अच्छा इंसान बनाएंगी वो वाली बुक्स, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा आप बुक्स पढ़ोगे उतनी ज़्यादा आपकी जो मॉरल अंडरस्टैंडिंग है वो बढ़ेगी, आपकी जो मॉरल्स आप देखोगे मॉरल्स क्या, मॉरल्स क्या होते हैं या अलग अलग एथिकल वैल्यूज़ क्या होते हैं, वो सारा आप सीखते हो। डेवलप्स पावर ऑफ इमेजिनेशन, यानी जितनी ज़्यादा आप बुक्स पढ़ते हो, चाहे वो फैंटेसीज़ के रिलेटेड हों, वो हॉरर हों, वो किसी भी टॉपिक के ऊपर हो सकती हैं, किसी भी थीम के ऊपर हो सकती हैं, चाहे वो आ, कोई भी मतलब हो सकता है, थ्रिलर हो। तो जब आप अलग अलग जो ये बुक्स पढ़ते हो उससे क्या हो जाती है, इमेजिनेशन की जो पावर है वो आपकी डेवलप हो जाती है, यानी आप चीज़ों को इमेजिन करने लगते हो। आप देखते हो अगर कोई चीज़ आपने पढ़ी होती है, आप बोलते हो अगर वो ऐसे वो चीज़ हो सकती है तो ऐसे भी हो सकती है, तो क्या हो जाती है, आप इमेजिन करने लगते हो चीज़ों को अच्छे वे में। उसके बाद है रिचना रिचनेस ऑफ इंफॉर्मेशन, यानी जितनी ज़्यादा आप बुक्स पढ़ोगे उतनी ज़्यादा जो आपकी इंफॉर्मेशन आपके हाथ में आएगी, यानी आप उतने ज़्यादा इन्फॉर्म्ड पर्सन बन जाओगे। इनकलकेट्स प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड, यानी जितनी ज़्यादा आप बुक्स पढ़ोगे उनसे क्या हो जाएगा, जितने प्रॉब्लम्स को आप नई नई प्रॉब्लम्स को अच्छे से सॉल्व करना सीख जाओगे, यानी एक इस टाइप का एटीट्यूड आपके अंदर आ जाएगा। उसके बाद है हमारी फिज़िकल एक्टिविटीज़। तो इसमें सबसे पहले आता है हमारा games and sports. Games and sports hold an important place in the school and promote physical and mental development of the pupils. तो हम बोल सकते हैं जो गेम्स और स्पोर्ट्स हैं ये हमारे स्कूल में या हमारे करिकुलम में बहुत एक बहुत इम्पोर्टेंट जो पार्ट है वो प्ले करते हैं, ठीक है।
ये यानी ज़रूरी एक स्कूल में होना, गेम्स और स्पोर्ट्स कंडक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि जो बच्चे हैं उनका जो फिज़िकल और मेंटल डेवलपमेंट अच्छे से हो पाए। Sound mind is ensured in a sound body. तो हम बोल सकते हैं एक जो अच्छा दिमाग वहाँ पे होगा जहाँ पे एक अच्छी बॉडी होगी, ठीक है। एक इंसान की अगर बॉडी अच्छी है तो तभी उसका दिमाग भी अच्छा होगा, ठीक है। हम बोलते हैं ना कि स्कूल जाते हो तो सिर्फ पढ़ना है पढ़ना है, नहीं, पढ़ना भी है प्लस आपको गेम्स भी खेलनी है, क्योंकि जब आप गेम्स खेलोगे ना आपका माइंड जो होगा वो रिफ़्रेश हो जाएगा, वो अलग अलग इन्फॉर्मेशन लेने के लिए तैयार हो जाएगा। जब आप अपने दिमाग में ठूसते ही जाओगे, स्टडीज़ करते ही जाओगे, करते ही जाओगे, कितनी इन्फॉर्मेशन वो भी लेगा, है ना, एक टाइम पे आप भी तंग आ जाओगे। तो इसीलिए क्या करते हैं आपको, इसीलिए बोला जाता है कि आपको जब आप कभी पढ़ना स्टार्ट करते हो, ये नहीं है कि आप सुबह से शाम तक फिर पढ़ते ही जाओगे। अगर आप बारह घंटे भी दिन में पढ़ते हो ना, उसमें आपको दो घंटे की मेरे हिसाब से आपको ब्रेक लेनी ही है। चाहे अगर आप आधे घंटे पढ़ते हो उसके बाद आप दस मिनट की ब्रेक ले लो, एक घंटे पढ़ते हो बीस मिनट की ब्रेक ले लो, ऐसे आपको ब्रेक लेनी चाहिए। उसमें आप कोई भी एक्टिविटी कर सकते हो। तो जब आप स्कूल जाते हो वहाँ पे तो आप देखोगे हमारे कश्मीर में अगर देखा जाए ज़्यादातर जैसे गवर्नमेंट स्कूल में ज़्यादा मैंने देखा है कि मतलब गेम्स और स्पोर्ट्स वगैरह को उतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती है जितना बोला जाता है कि आ, ये करो आप सिर्फ ये पढ़ाई करो। और वो भी गर्ल्स को, गर्ल्स को तो I think बहुत ज़्यादा यहाँ पे अगर कोई लड़की भी बोलती है कि मुझे गेम्स खेलनी है, उसको बहुत ज़्यादा बोला जाता है कि तुम्हें क्यों गेम्स खेलनी है, इतना क्या तुम्हें पढ़ाई के लिए भेजा है कि गेम्स खेलने के लिए भेजा है। तो यहाँ पे जो लोग हैं ना वो नहीं मतलब आ, मानना चाहते हैं कि गेम्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, दोनों के लिए, दोनों अगर पढ़ते हैं दोनों के लिए गेम्स भी उतनी ज़रूरी हैं। तो इसी हिसाब से आपको, तो मेरे हिसाब से हर एक स्कूल में क्या होना चाहिए, जितना अगर आप पढ़ाई कराते हो बच्चे को तो आपको उसी हिसाब से गेम्स के लिए भी टाइम देना चाहिए। तो यहाँ पे क्या होता है, लंच ब्रेक होता है, गेम्स के लिए कभी ब्रेक आपको बीच में कभी दिया जाता है, तो वो कम करके हमें स्कूल में लगभग हर रोज़ एक मतलब पीरियड रखना ही चाहिए जिसमें हम क्या करेंगे, बच्चों को गेम्स वगैरह खिलाएंगे, चाहे वो बड़े बच्चे हों या छोटे बच्चे, चाहे कॉलेज के बच्चे भी हों, ज़रूरी है ये एक्टिविटीज़। ये हम नहीं बोलेंगे खेल सिर्फ छोटे बच्चे खेलते हैं, बल्कि जो ये गेम्स वगैरह है चाहे छोटा बच्चा हो या बड़ा हो, दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उसके बाद है games and sports ensure the redirection of surplus energy of pupils to fruitful channels. तो ये जो गेम्स और स्पोर्ट्स हैं ये क्या करती हैं, जो भी बच्चे के अंदर जो भी वो बहुत ज़्यादा पेंट अप इमोशंस होते हैं, पेंट अप एनर्जीज होती हैं जो भरी हुई होती हैं, तो अगर उसको कोई अच्छा चैनल नहीं मिलता है ना जिसमें वो इनको डाल सके इन एनर्जीज़ को, तो वो क्या करता है, जो बच्चा होता है वो गलत रास्तों पर चला जाता है, वो तंग आ जाता है। जैसे कि कोई बच्चा होता है वो पढ़ाई कर कर के फिर तंग आ गया, मतलब बहुत पढ़ाई की होती है, ये ऐसे ही बैठा होता है, उसके दिमाग में कुछ चल रहा होता है, तो जब उसको कोई चीज़ नहीं मिलती है खेलने के लिए कुछ, तो वो बोलता है कि मैं क्या करूँ। तो अगर वो फिर अगर वो फिर क्या करता है, आजकल ज़्यादा बच्चे जो होते हैं वो मोबाइल फ़ोन्स यूज़ करने लगते हैं ना, तो वो दिन भर अगर मोबाइल फ़ोन में ही रहेंगे तो क्या हो जाएगा, उनकी आइज़ भी ख़राब हो जाएंगी, तो उनका, उनके दिमाग पे असर पड़ेगा। तो इसीलिए यानी वो अच्छे वे में अपनी जो वो एनर्जी है उसको यूटिलाइज़ नहीं कर रहा है। तो वहीं अगर हम उसको गेम्स और स्पोर्ट्स में डालेंगे तो उससे क्या हो जाएगा, जितनी भी उसकी वो एनर्जीज़ है वो एक अच्छे रास्ते पे चले जाएँगी, यानी कल को वो उसको फ़ायदा भी दे, अभी भी फ़ायदा देंगी जब वो गेम खेल रहा है, और कल को फिर जब वो बड़े बड़े कॉम्पिटिशन्स वगैरह में जाएगा तो या जाएगी तो उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। उसके बाद ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इसके या इम्पोर्टेंस क्या है इसकी। तो सबसे पहले जो ये फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ है, ये एक बच्चे का जो करेक्टर है वो उसमें डेवलपमेंट कराती है, जो उस, उसके अंदर डिसिप्लिन क्या होता है वह वो वाले वैल्यूज़ डालती है, ऑनेस्टी क्या होती है, सिंसियरिटी क्या होती है, वो सारा एक बच्चा यहाँ से गेम्स और स्पोर्ट्स में जब वो रूल्स वगैरह देखता है तो वो सीखता है। To provide a suitable environment to motivate the youth to take up a career in the games and sports. तो जब एक बच्चा पहले से ही गेम्स वगैरह में जाता है तो वो देखता है गेम्स वगैरह, तो आगे जाके क्या होता है वो फिर इसी में अपना करियर बना सकता है ना। तो अगर बच्चे को पहले ही आप बताओगे ये ये गेम है, जब वो खेलेगा तो उसको लगेगा कि हाँ अगर मैं पढ़ाई मैं नहीं कर पा रहा हूँ तो मैं गेम्स वगैरह में चला जाता हूँ, ठीक है। तो आगे जाके वो इसमें भी अपना करियर बना सकता है। तो उसके बाद जो गेम्स और स्पोर्ट्स हैं ये हमारे जो बॉडी है उसको स्ट्रॉन्ग बनाती है। उसके बाद ये हमारे लंग्स जो होते हैं उसको एक्सपेंड करती है, उसको बढ़ाती है, जिससे क्या हो जाता है जो हमारे ब्लड का सर्कुलेशन है, जो हमारी जो हमारा ब्लड बॉडी का ऊपर से नीचे जाता जाता है हेड से लेके टो तक, उस उसकी जो सर्कुलेशन है वो भी अच्छी बना देता है। Provides freshness to freshness to the mind, यानी हमारे एक माइंड को रिफ़्रेश करता है, यानी फ्रेशनेस देता है। It teaches us the spirit of sportsmanship, ये हमें बताता है कि स्पोर्ट्समैनशिप क्या होती है, ऑनेस्टी क्या होती है, पंक्चुअलिटी क्या होती है, टीम स्पिरिट क्या होती है और लीडरशिप क्या होती है। जब हम गेम्स और स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करते हैं तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ से सीखते हैं। उसके बाद है एनसीसी यानी National Cadet Corps. The National Cadet Corps is the Indian military cadet corps with its headquarter at New Delhi. तो हम बोल सकते हैं ये एक मिलिट्री, जो इंडियन मिलिट्री है उनकी तरफ से एक बनाई गई है, वही इसको ये सपोर्ट करते हैं सारा, और इसका जो हेड क्वार्टर है वो हमारा न्यू दिल्ली में है। It is open to school and college students on voluntary basis. तो ये हमारे स्कूल और कॉलेज के स्टूडेंट्स के लिए आ, खोली गई है। It is tri service organisation comprising the army, navy and air force. तो इसमें ये तीन सर्विसेज होती हैं, इसमें आर्मी होती है, नेवी होती है और एयरफोर्स होती है। तो ये किस लिए काम करती है, ताकि जो हमारा यूथ है इंडिया का वो एक अच्छा यूथ बने, एक अच्छा इंसान बने, एक डिसिप्लिन्ड लाइफ जिए और एक पेट्रियाटिक सिटीज़न बने। जब पहले ही आपको बताएंगे, जब आप आर्मी वगैरह में जाते हो आपको बताया जाता है कि आपको अपने फ्लैग की इज़्ज़त करनी है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे बनाया गया है, हमें अपने देश के लिए जद्दोजहद करनी, हमें अच्छे से अपने देश को साफ़ रखना है, उसकी खिदमत करनी है, उसको प्रोटेक्ट करना है। कभी भी उसको कोई अगर उस पर ख़तरा हो, हमें अपने देश को बचाना है, वो सारे वैल्यूज़ एक बच्चे के अंदर डाले जाते हैं ताकि आगे जाके वो एक अच्छा सिटीज़न बन सके। उसके बाद ये किसने स्टार्ट की थी? ये हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है उसने स्टार्ट की थी। Its membership is open for young people between the ages of thirteen to twenty six यानी ये जो छोटे जवान जो बच्चे होते हैं, यानी जो यूथ है हमारा इंडिया का, यंग पीपल, उनके लिए खोली गई है। यानी तेरह साल के बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेके छब्बीस साल के बच्चे, जितने भी तेरह से छब्बीस साल के बच्चे जो होंगे वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यानी तेरह, चौदह, पंद्रह जो भी बच्चे होंगे वो कर सकते हैं इसमें पार्टिसिपेट। और इसका जो मोटो है वो है यूनिटी एंड डिसिप्लिन, यानी एकता और डिसिप्लिन, ठीक है। डिसिप्लिन यानी आप अच्छे से जब आप एक डिसिप्लिन के साथ लाइफ जीते हो, यानी एकता और अनुशासन। एकता, सॉरी यहाँ पे मैंने आर लिखा है ना, ये एकता है, ठीक है, एकता अनुशासन, ठीक है, अनुशासन। सॉरी मेरी हिंदी उतनी अच्छी नहीं है, मैं उर्दू में बात करती हूँ, तो अगर मैं गलत प्रोनाउंस कर रही हूँ तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। तो और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये इसकी क्या, इसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं। तो ओके, उसके बाद इसके एम्स और ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। तो सबसे पहले ये इसका मेन एम है कि बच्चे के अंदर ए बच्चे का कैरेक्टर उसका कैरेक्टर अच्छा किया जाए, उसके अंदर डिसिप्लिन डाला जाए, उसको बताया जाए लीडरशिप क्वालिटीज़ क्या हैं, उसका एक secular outlook among the youth to make them useful citizens. उसको बताया जाए कि हमारी जो एक जो हमारा इंडिया है वहाँ पे हर एक मज़हब के लोग रहते हैं, एक सेक्युलर नेशन है, उसका कोई अपना रिलीजन नहीं है, तो हमें हर एक रिलीजन की इज़्ज़त करनी है और किसी भी इंसान को छोटा बड़ा नहीं समझना है और सबके साथ अच्छे से बिहेव करना है, तो किसी के साथ डिस्क्रिमिनेट नहीं करना है, ताकि ये सारा उसको सिखाया जाता है ताकि आगे जाके वो एक अच्छा सिटीज़न बन सके। उसके बाद है to motivate youth to provide leadership in all walks of life and be always available for service of nation. तो इसके बाद एक बच्चे को बताया जाता है कि लीडरशिप क्या होती है और उसकी हर पूरी लाइफ में कैसे वो अपनी जो ज़िंदगी है वो अच्छे तरीके से जी सकता है, और जब भी उसको उसकी हमारी नेशन को ज़रूरत पड़े तो वो आगे आके अपना रोल निभाए। To provide a suitable environment to motivate the youth to take up career in the armed forces. तो यहाँ पे भी है कि एक बच्चे को पहले से ही एक अच्छा सा एनवायरनमेंट दिया जाए, उसको बताया जाए कि हमारे इसमें क्या क्या एक्टिविटीज़ होती हैं, क्या क्या कराया जाता है, ताकि आगे जाके वो बच्चा हो सके तो इसी में आर्म्ड फोर्सेस जो हैं उसमें अपने अपना एक करियर बना ले।
उसके बाद है हमारी स्काउटिंग। तो scouting it is a multipurpose activity meant for pupils from eleven to eighteen years of age. तो जो एक स्काउटिंग होती है, ये इसमें बहुत सारी अलग अलग एक्टिविटीज़ होती हैं। इस एक स्काउटिंग्स का नाम है, बट इसमें बहुत सारी एक्टिविटीज़ कराई जाती हैं। इसमें आ, ये एक आ, मतलब इसका ठीक है, इसमें बहुत सारी एक्टिविटीज़ कराई जाती हैं, ठीक है, उसके अलग अलग काम होते हैं। तो कितने साल के बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं? बारह, ग्यारह से लेके अठारह साल के बच्चे। द स्काउट्स और जो बच्चे इसमें पार्टिसिपेट करते हैं उनको स्काउट्स बोला जाता है, ठीक है। और जो स्काउट्स हैं उनकी बहुत सारी ड्यूटीज़ होती हैं। और they undertake social service programs, और वो लोगों की कैसे हेल्प कर सकते हैं वैसे उन प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट करते हैं। जैसे कि कैसे अपने एनवायरनमेंट को साफ़ रखना है वो उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, अपने एनवायरनमेंट को इर्द गिर्द का जो माहौल है उसको साफ़ करने की कोशिश करते हैं, रास्ते बनाते हैं और अलग अगर कोई सोशल और रिलीजियस फंक्शन होता है उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, उसमें लोगों की मदद करते हैं। और ये जो बच्चे होते हैं कैंप फायर्स ऑर्गेनाइज़ करते हैं, पिकनिक्स ऑर्गेनाइज़ करते हैं और आउटिंग्स वगैरह जो होती है वो भी ऑर्गेनाइज़ करते हैं। और जो ये स्काउट्स होते हैं वो एक साथ काम करते हैं और एक साथ रहते हैं। और जो हर एक जो भी स्काउट होता है ना वो उसको कुछ रूल्स वगैरह बताए जाते हैं और उसको उनको ओबे करना होता है, ठीक है। और जो भी चाहे वो लड़का हो या लड़की, वो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और उनको जो स्काउट्स होंगे उनको हर रोज़ कोई अच्छा काम, एक कोई अच्छा कोई एक अच्छा काम हर रोज़ करना ज़रूरी है। तो और जब जो स्काउट्स होते हैं ये अलग अलग किस्म की स्किल्स वगैरह सीखते हैं, जैसे कि रोप्स को हम रोप्स और स्किट स्टिक्स को कैसे, जो छड़ियाँ और रस्सियाँ होती हैं उनको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, हम हम टेंट वगैरह कैसे बना सकते हैं, वो सब सीखते हैं। तो उसके बाद ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इसके? तो सबसे पहले कि to teach dignity of labour, यानी एक बच्चे को सिखाया जाता है कि कोई जो हम किसी अगर कोई इंसान होता है वो कोई काम करता है, हमें उसको छोटा बड़ा नहीं समझना चाहिए। हर एक काम जो है वो बराबर होता है, कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता है जब तक वो गलत ना हो, ठीक है। तो कोई भी काम, चाहे कोई इंसान कहीं पे सफाई करता हो, कोई भी इंसान कहीं पे कूड़ा उठाता हो, कोई भी इंसान चाहे वो कोई आईएएस ऑफिसर हो या कोई भी हो, सब एक बराबर है, कोई छोटा बड़ा नहीं है। तो इसमें हमें ये सिखाया जाता है, यानी हमें काम की इज़्ज़त करना सिखाया जाता है। हमें अशेम्ड फील नहीं करना चाहिए, चाहे हम कहीं पे किसी गरीब घर में हो या किसी अमीर घर में, हमें उस चीज़ पे अशेम्ड फील नहीं करना चाहिए। तो वो सब हम यहाँ पे सीखते हैं। टू डेवलप फेलो फीलिंग, यहाँ पे हम जब ग्रुप्स में रहते हैं तो हमें एक कैसे एक दूसरे के साथ रहना है वो सीखते हैं।
तो इसमें हमें प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दी जाती है सोशल सर्विस में, यानी बच्चों को बताया, स्काउट्स को बताया जाता है कि तुम वहाँ जाओ और लोगों की हेल्प करो। तो जब वो लोगों की मदद करते हैं, लोगों को पढ़ाते हैं या उनका काम कोई करते हैं, तो उन, उससे वो उनको एक प्रैक्टिकल ट्रेनिंग मिलती है, वो अपने हाथों से वो काम करना सीखते हैं। तो इसमें एडवेंटेज एडवेंचर जो होता है, अलग अलग चीज़ों को देखना, नई नई चीज़ें करना, वो उस सब के लिए एक बच्चे के अंदर प्यार पैदा किया जाता है। इसमें फिज जो बच्चे की फ़िज़िकल वेलबींग है उसको उसको डेवलप किया जाता है। उसके बाद जो प्रिंसिपल्स हैं स्काउटिंग के वो है इसकी क्या ये हैं तो सबसे पहले प्रिंसिपल्स में इसका तीन प्रिंसिपल्स हैं इसके। ड्यूटी टू गॉड यानी जो खुदा है उसकी ड्यूटी करना, ड्यूटी टू अदर्स यानी दूसरों की खिदमत करना, और ड्यूटी टू सेल्फ यानी खुद की, खुद के टुवर्ड्स एक ड्यूटी को निभाना। उसके बाद है हमारी सोशल एक्टिविटीज़। इसमें आती है हमारी सबसे पहले morning assembly. Morning assembly is the first activity of the school to start with. तो आप जब देखोगे अपने स्कूल में कि जो मॉर्निंग असेंबली है वो आपके स्कूल में सबसे पहले जो एक्टिविटी कराई जाती है वो मॉर्निंग असेंबली होती है। Here all the students and teachers assemble at one place where prayers are held, instructions are issued, announcements are made, brief ethical speeches are delivered and similar other activities are arranged. तो यहाँ पे आप देखोगे सारे जितने भी बच्चे और टीचर्स होते हैं वो एक जगह पे आते हैं, असेंबल करते हैं और यहाँ पे प्रेयर्स वगैरह हेल्ड की जाती हैं और जो भी स्कूल में इंस्ट्रक्शंस होते हैं, चाहे टीचर कोई बताए या प्रिंसिपल बताए, वो बताए जाते हैं, अनाउंसमेंट्स बताई जाती हैं, स्पीचेस वगैरह दी जाती हैं और बाकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो यहाँ पे कराई जाती हैं। तो उसके बाद ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? सबसे पहले इसका ऑब्जेक्टिव है कि जो बच्चे का जो दिन है या सबका जो दिन है वो खुदा को याद करके शुरू किया जाए और उसकी दुआ, उससे जो उसकी ब्लेसिंग्स है वो ली जाएँ। To provide moral development of people. जब वो यहाँ पे आप देखोगे मॉर्निंग असेंबलीज़ में बहुत सारे टॉपिक्स बताए जाते हैं, टीचर्स बहुत सारे स्पीचेस देते हैं, वो उससे क्या हो जाता है, बच्चे का जो मॉरल डेवलपमेंट है वो हो जाता है। इसमें क्या होता है, एक बच्चे को अपॉर्चुनिटी मिलती है वो अपने आप को एक्सप्रेस कर सके, यानी अलग अलग जब वो टॉपिक्स बताता है उससे क्या हो जाता है, वो अपने आप को एक्सप्रेस करना सीख जाता है, अपने इमोशंस पे कंट्रोल करना सीख जाता है। उसके बाद एक बच्चे को यहाँ पे जितने भी बच्चे उनको बताया जाता है कि उसके जो वर्ल्ड है उसके अराउंड इर्द गिर्द उसके क्या हो रहा है, यानी उसको जब न्यूज़ वगैरह बताई जाती है तो उसको पता चलता है कि दुनिया में क्या चल रहा है, करंट अफेयर्स वगैरह उसको पता चलते हैं। उसके बाद है इधर बताया जाता है कि एक करेक्ट ऑडियंस हैबिट्स क्या होनी चाहिए, एक ऑडियंस को कैसे लिसन करना चाहिए, कैसे उसको बैठना चाहिए, कैसे बिहेव करना चाहिए। यहाँ पे नेशनल सेली फेस्टिवल्स जो होते हैं उनको सेलिब्रेट करना सिखाया जाता है। यहाँ पे अनाउंसमेंट जो भी होती हैं वो बताई जाती हैं। और यहाँ पे एक फीलिंग ऑफ वन वननेस, यानी सारे बच्चे एक बराबर हैं, वो जो फीलिंग है वो बच्चों के अंदर डाली जाती है। यानी आप देखोगे स्कूल में जब आप जाते हो सेम यूनिफॉर्म पहनते हो, फिर आप सारे बच्चे, चाहे वो अमीर का बच्चा हो, गरीब का बच्चा हो, किसी का भी हो, वो जब एक साथ खड़े रहते हैं, उससे क्या उनके अंदर एक आता है कि उसका मकसद ये होता है मॉर्निंग असेंबली का कि सबको लगे कि हम यहाँ पे सारे बराबर हैं, कोई छोटा बड़ा नहीं है। उसके बाद है एनएसएस यानी national service scheme. It was officially started on twenty fourth of September nineteen sixty nine. तो ये कब स्टार्ट की जा गई थी? ट्वेंटी फोर्थ सितंबर 1969 में, ठीक है। तो ये याद रखना डेट आप, क्योंकि हो सकता है इस पे मत आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ जाए। तो इसका मकसद क्या था? एक कम्युनिटी और जो कैंपस है, स्कूल जो भी है जहाँ पे बच्चे हैं, उनके बीच में एक और कम्युनिटी के बीच में एक लिंक बनाई जाए, ठीक है, एक लिंक इस्टेब्लिश की जाए। It inculcates the spirit of voluntary work among the students, यानी इसमें इसका क्या मकसद है? ताकि बच्चों को खुद जाके लोगों के लिए काम करना करें, वो सिखाया जाता है। It brings our academic institution closer to the society. इसका मकसद है कि जो हमारे स्कूल वगैरह हैं उनको जो सोसाइटी है उसके नज़दीक लाया जाए। उसके बाद N S S aims at developing among students the sense of participation in nation building through social work. तो इसका क्या मकसद है? ताकि जो बच्चे जो बच्चे हैं उनके अंदर एक sense of participation in nation building, यानी नेशन कैसे अपने अपने नेशन जो हमारा इंडिया उसको कैसे डेवलप करना है, उसको कैसे आगे बढ़ाना है, उसका थ्रू सोशल वर्क, यानी लोगों के लो, लोगों की हेल्प करके हम कैसे अपने नेशन को आगे बढ़ा सकते हैं, वो एक बच्चे के अंदर सेंस डाली जाए। इसका मोटो जो है वो है कि नॉट मी बट यू, मैं नहीं बल्कि तुम। उसके बाद है ऑब्जेक्टिव्स। इसके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं या इम्पोर्टेंस क्या है इसकी? तो इसमें ये आ, देखा जाता है कि जितनी भी हमारी जो नीड्स और प्रॉब्लम्स है हमारी कम्युनिटी में लोगों की, वो सारी देखी जाती हैं और कैसे उनको हम सॉल्व कर सकते हैं वो देखा जाता है, वो बताया जाता है बच्चे को। उसके बाद इसका मकसद है जितने भी हमारे, चाहे कभी कोई इमरजेंसी आ जाए या कभी कोई ज़लज़ला आ जाए या ड्रॉट आ जाए या फमाइन आ जाए या फ्लड आ जाए, उस टाइम पे हम कैसे लोगों की मदद करेंगे वो बच्चे को सिखाया जाता है। और बच्चों को उस टाइम उस बोला जाता है कि तुम ये जाओ वहाँ पे और बच्चों लोगों की हेल्प करो। इसका उसके बाद जो ऑब्जेक्टिव है वो है कि जो गरीब लोग हैं उनकी कैसे मदद की जाए फ्री टाइम में, यानी इनको बताया जाता है कि फ्री टाइम में बच्चों को बोला जाता है तुम लोग गरीब जो लोग हैं उनको हेल्प करो। To give them opportunities for the personality development. यहाँ पे जब बच्चा जाता है तो पार्टिसिपेट करता है तो उससे क्या हो जाता है, उसकी पर्सनैलिटी जो है वो डेवलप हो जाती है।
और जब वो अलग अलग लोगों से मिलता है तो उससे उसको पता चलता है कि मैं अपनी कैसे पर्सनैलिटी को और अच्छा बना सकता हूँ। Help in social work and community service तो इसका उसके बाद मकसद होता है ताकि जो भी सोशल वर्क है, लोग सोसाइटी में जो काम है उसमें हेल्प करे और जो कम्युनिटी है उसकी सर्विस की जाए, वो यहाँ पे इसका मकसद है। उसके बाद है एस्थेटिक एंड कल्चरल एक्टिविटीज़। तो इसमें सबसे पहले आता है हमारा ड्रामेटिक्स, यानी ड्रामा जो वगैरह वो होते हैं हमारे स्कूल में। It means enacting a drama, यानी इसका मतलब है कि कोई ड्रामा करना, लगाना, करना नहीं मतलब कोई ड्रामा कंडक्ट करना स्कूल में। An event or story on the stage, यानी कोई ड्रामा लोगों को दिखाना या कोई इवेंट करना हमारे स्कूल में किसी स्टोरी के ऊपर, ठीक है, चाहे वो मैकबेथ की स्टोरी हो, रोमियो जूलियट हो या कोई भी स्टोरी हो, जो कि हमारे कश्मीर में करने नहीं देते हैं, बट कोई ना जैसे कश्मीरी जो ड्रामा हो गए या डोगरी ड्रामाज वगैरह होते हैं या कोई भी ड्रामा हो गया किसी लैंग्वेज में, वो सारा लोगों के सामने दिखाना स्टेज के ऊपर। The students play the role of various characters, जो यहाँ पे स्टूडेंट्स होते हैं वो अलग अलग कैरेक्टर्स के रोल निभाते हैं। वो बहुत सारी बुक्स पढ़ते हैं ताकि उनको समझ आए कि वो अपने आप को कैसे एक प्ले में डा, डल डाल सकते हैं, जिसकी जिससे क्या हो जाता है, एक जो बच्चे की है उसकी जो सब्जेक्ट के रिलेटेड नॉलेज है वो बढ़ जाती है। ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इसके? तो सबसे पहले एक जो बच्चे की पेंट अप इमोशंस होते हैं और जो उसकी सप्रेस दबाई गई फीलिंग्स होती हैं वो उनको ड्रामा के थ्रू बाहर निकाल सकता है। कभी कभार क्या होता है, कोई बच्चा होता है उसकी लाइफ में कुछ चीज़ें होती हैं, वो जब कोई स्टोरी पढ़ता है उसको लगता है ये जैसे मेरी लाइफ की स्टोरी है, तो जब उसको वो स्टोरी एक किसी ड्रामा में दिखाने की, जो कि वो रियल लाइफ में नहीं लोगों को बता सकता कि मेरी लाइफ में ये प्रॉब्लम्स है, तो वो ड्रामा के थ्रू बता सकता है। तो उससे क्या होगा, वो जो भी उसके दिमाग में चल रहा है वो ड्रामा के थ्रू बता सकता है लोगों को। It provides practical opportunities of improving speech, pronunciation, fluency and expression. तो इससे क्या हो जाता है, एक प्रैक्टिकल अपॉर्चुनिटी मिलती है ताकि एक बच्चा जो अपनी स्पीच, प्रोनाउंसिएशन और फ्लुएंसी है उसको अच्छा बना पाए। उसके बाद ये टीम वर्क को कैसे आ, करना है और कोऑपरेशन के साथ कैसे एक दूसरे के साथ मिल के काम करना है उसमें ट्रेनिंग देता है। एक it provides a rich and healthy environment, ये अच्छा और हेल्दी एनवायरनमेंट इस्टेब्लिश करता है स्कूल में। इधर क्या होता है, एक बच्चे में जो थ्रू ड्रामेटिक्स यानी ड्रामा कंडक्ट करके हम बच्चे को सोशल, इकोनॉमिक और पर्सनल जो प्रॉब्लम्स है हमारी यहाँ वो हम सारी बता सकते हैं, उसके बारे में अवेयर कर सकते हैं। उसके बाद है एजुकेशनल टूर्स।
Educational tours are visits, visits to places of historical, geographical, cultural, industrial, agricultural and educational importance. तो आप देखोगे जो एजुकेशनल टूर्स हो गए, पिकनिक्स वगैरह जो हमारे स्कूल्स वगैरह कंडक्ट कराते हैं, वो सारे इसमें आते हैं। यानी वो किसी हिस्टोरिकल प्लेस पे आपको लिया जाए, जोग्राफिकल प्लेस पे लिया जाए, ताकि आपको वहाँ पे जाके एजुकेशन मिले, उनको हम बोलते हैं educational tours. Field trips are visits to local places. तो फील्ड ट्रिप्स इसमें जो होती हैं वो होती हैं जो इर्द गिर्द जो जगहें हैं, जैसे कि visiting a farm, factory, river, museum, वो वहाँ जब जाते हैं उनको हम फील्ड ट्रिप्स बोलते हैं, वो भी इसी में आती है एजुकेशन टूर्स में। By moving outdoors people gets first hand information and experience. जब एक बच्चे को बाहर लिया जाता है तो उसको वो जो बुक्स वगैरह में पढ़ता है, जैसे बुर्जा होम के बारे में आपने पढ़ा होगा, तो बुक्स में उतना समझ नहीं आता, बट आपको अगर कोई बुर्जा होम ले जाए तो आपको वहाँ पे जब आप चीज़ों को अपने हाथों से देखोगे, महसूस करोगे, तो आपको वो ज़्यादा टाइम तक आपको समझ आएगी चीज़ें, या दिमाग में रहेंगी आपके, या आपको जल्दी समझ आ जाएंगी। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? Helps to clarify the subject matter, यानी जो चीज़ें हमने सब्जेक्ट किसी बुक में पढ़ी होती हैं, जब वो हम, हम खुद देखते हैं अपनी आंखों से तो वो ज़्यादा अच्छे से हमें समझ आती है। उसके बाद एक बच्चा जब कहीं पे जाता है तो वो चीज़ें देखता है तो उसके अंदर क्या आ जाता है, एक इंटरेस्ट पैदा हो जाता है और चीज़ों को देखने में। इससे जब एक बच्चा, आप देखोगे जब भी आपको बोला जाता है आज हम कहीं टूर पे जाएंगे तो आप बहुत खुश हो जाते होंगे, है ना, तो मज़ा आता है इससे। तो यानी बच्चे को एंटरटेन करना, ठीक है, इसका ये भी मकसद होता है। यानी जब वो पूरे साल पढ़ रहा होता है, पढ़ रहा होता है और एक दिन उसको बोला जाए कि पिकनिक जाएंगे तो उससे क्या हो जाता है, वो खुश हो जाता है। तो इसका उसके बाद क्या है, ये जो हमारी बाहर स्कूल के बाहर की जो दुनिया है उसके साथ हमारा एक कांटेक्ट बनाता है। उसके बाद बच्चे का जो मेंटल हॉरिजन है वो बढ़ जाता है, जब वो नई नई चीज़ें देखता है, वो उसका जो सोचने का नज़रिया है वो आ बढ़ता है। तो ये एक फ़र्स्ट हैंड नॉलेज देता है, यानी जो आपने बुक्स में पढ़ पढ़ा होता है वो किसी और ने लिखा लिखा होता है ना, तो फिर वो आप पढ़ते हो, यानी वो सेकंड हैंड जो ये है नॉलेज है वो है। जब आप खुद कोई चीज़ देखते हो फिर आप वो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आती है, तो वो इसका मकसद होता है। ये एक बच्चे में क्वालिटीज़ ऑफ लीडरशिप पैदा करता है और जो भी डेवलप सोशल ट्रेट्स, यानी हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है वो सारा, या कैसे लोगों से बातचीत करना है वो सारा हम इसमें सीखते हैं। उसके बाद है फोल्क एक्टिविटीज़। तो इसमें the folk activities which come come from from pupils daily life such as folk dance, folk music and variety shows. तो इसमें आप बोल सकते हो फोल्क एक्टिविटीज़ वो होती हैं जो कि हमारे डेली की जो लाइफ है, आप देखोगे जब आप शादियों में जाते हो वहाँ पे कश्मीरी गाने गाए जाते हैं, डोगरी गाने गाए जाते हैं, जम्मू में आप देखोगे वहाँ पे जो वहाँ पे लैंग्वेजेस है उनके गाने गाए जाते हैं। उस तरीके से जो हमारा अपना डांस है वो अलग होता है, तो या वैरायटी शोज़ जो होते हैं हमारी लैंग्वेजेस में वो सारा इसमें आता है, ठीक है। Different folk activities like folk dancing, folk music teaches basic concepts of rhythm, repetition, sequencing, patterning, predictability and counting. तो जब आप अलग अलग जो फोल्क एक्टिविटीज़ करते हो इससे क्या देखते हो आप, जैसे कि डांस, म्यूज़िक वगैरह, इसमें आप देखते हो रिदम सीखते हो, रेपिटेशन सीखते हो, या कैसे काउंटिंग वगैरह सीखते हो, वो सारा सीखते हो। और आप देखोगे बच, जो बच्चा होता है बचपन से ही वो डांस करता है, वो गाने वगैरह गाता है तो उसी के थ्रू हम उसको नई नई चीज़ें सिखा सकते हैं। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? तो सबसे पहले है एक बच्चा जब फोल्क डांस वगैरह करेगा या म्यूज़िक में देख जाता है तो उससे क्या होता है, उसका जो एक ऑक्यूपेशन अगर उसमें मज़ा आता है उसको तो वो उसी को अपनी ऑक्यूपेशन बना सकता है ना, और उसको इंजॉय कर सकता है। या बच्चे को आप देखोगे, अगर आपको कोई वो चीज़ देखता है डांस वगैरह, उसको पढ़ाई उतनी अच्छी नहीं लगी जितना जितना उसको डांस वगैरह अच्छा लगेगा या गाने अच्छे लगेंगे तो वो उस, वो चीज़ें ज़्यादा अच्छे से करता है। उसके बाद एक बच्चे का सोशल और फिज़िकल डेवलपमेंट हो जाता है इससे। एक बच्चे के अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ता है, सेल्फ कंट्रोल बढ़ता है, सेल्फ डिसिप्लिन और कोऑपरेशन विद अदर्स वो सीखता है। It helps in development of muscles of the child. यहाँ पे जब एक बच्चा फोल्क डांस वगैरह करता है, उससे क्या हो जाता है, जो उसकी मसल्स हैं उन, उनका डेवलपमेंट हो जाता है। तो इसी के साथ हमारा जो ये टॉपिक है ये यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। Thank you.